नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। आज मैं आपको कुछ बहुत अच्छी कैलकुलेशंस यहाँ पर बताने वाला हूँ जो बहुत सोचने वाली है और समझने वाली है, और उम्मीद करता हूँ कि आप सभी इसको गहराई से सोचने की कोशिश करेंगे। देखिए, हम सभी अभी दो राहों में बटे हुए हैं या दो राहों में उलझे हुए हैं, ये कह सकता हूँ। एक तरफ हम एस्ट्रोलॉजी को फॉलो कर रहे हैं, एस्ट्रोलॉजी को मान रहे हैं या एस्ट्रोलॉजी को जानने की कोशिश कर रहे हैं, देखने की कोशिश कर रहे हैं, और दूसरी तरफ हम कुछ भ्रांतियों में उलझे हुए हैं जहां पर मन में डर बहुत ज़्यादा है कि आने वाली दुनिया रहेगी या नहीं रहेगी, मैं इस दुनिया में एग्जिस्ट करूंगा या नहीं करूंगा, मानव सभ्यता बचेगी या नहीं बचेगी, दुनिया बचेगी या नहीं बचेगी। तो दोनों ही कैलकुलेशंस में हम कहीं ना कहीं परेशान होते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि समझ नहीं आ रहा कि आखिर हम कहाँ जा रहे हैं, किस दौर में जा रहे हैं और ये दौर हमारे लिए क्या लेकर के आ रहा है। तो इसको थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा और समय-समय पर अपने वीडियोस में इस चीज़ को और ज़्यादा गहराई से बताता हुआ नजर आऊंगा। तो इसको दौर को थोड़ा सा समझने के लिए मैं आपको थोड़ा सा पीछे ले जाता हूं। अगर आप 2018, 2019 के साल को देखेंगे तो आप सभी महसूस करेंगे कि 2018 और 19 में काफ़ी कुछ चल रहा था हमारे देश में, इस पूरी दुनिया में। और चेंजेस की अगर हम बात करें या विश्व परिवर्तन की हम बात करें या युग परिवर्तन की अगर हम बात करें तो युग परिवर्तन की बातें 2012 से ही बड़े लेवल पे शुरू हो चुकी थी। ये बात हम सभी को पता है, ये न्यूज़ हम सभी ने देखी है और ये सारी घटनाक्रम 2012 से कंटिन्यूअसली चलता हुआ नजर आ रहा है। अब कल किसी ने मुझे कह दिया कि सर युग परिवर्तन हो रहा है और कलयुग समाप्त हो रहा है और सतयुग आने वाला है, और मेरा सिंपल सा सवाल था, तो क्या अगर सतयुग आ भी जाएगा तो आपके जीवन में क्या परिवर्तन आएगा? मुझे सबसे पहले तो ये बताइए, क्या आपके जीवन में कोई बहुत ड्रास्टिक चेंजेस आ जाएंगे, या आप आज किसी भगवान की पूजा नहीं करते और जैसे ही सतयुग आएगा क्या किसी भगवान की पूजा करने लग जाएंगे? आप मेजर चेंजेस क्या देखते हैं सतयुग और कलयुग के बीच में? तो that person was blank, उसके पास कोई जवाब ही नहीं था कि वो वहां पे कुछ मुझे आंसर कर पाए उस समय। डेफिनेटली आप सभी के पास आंसर्स होंगे और आप सभी कमेंट बॉक्स में अपने आंसर्स लिख सकते हैं। मैं पूरी तरह से welcome करता हूं आपके आंसर्स का और पूरी तरह से कोशिश करता हूं कि आपके जवाब, सवालों के जवाब दूं। बट एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, पहले वीडियो को पूरा सुन लीजिएगा, उसके बाद ही अपने कमेंट लिखिएगा ताकि आपको पता चले कि आपको और क्या-क्या लिखना है। सो, यहां पर पहली चीज की अगर कलयुग समाप्त हो रहा है और सतयुग आ रहा है, एक सेकंड के लिए हमने मान लिया कि ठीक है हो रहा है ये, तो अब क्या, what is next?
उसके बाद हमारी लाइफ में क्या कोई बड़े परिवर्तन आएंगे, या हम खाना न खा के कुछ नई चीज़ खाने लग जाएंगे, या फिर हम डेली के काम करना बंद कर देंगे, पैसा ऑटोमेटिक आने लग जाएगा, या क्या लाइफ में मेजर चेंजेस क्या आएंगे, क्या काम नहीं करना पड़ेगा? तो ऐसी कोई भी चीज़ तो होने वाली नहीं है। ये तो हम प्रैक्टिकल लाइफ में भी देखते हैं कि ऐसी चीज़ें नहीं होने वाली है। मतलब कि we have to do something for our living, मतलब कि हमें कुछ न कुछ तो करना ही पड़ेगा, ये चीज़ तो क्लियर है। सो, जब कुछ करना ही है तो अपने काम को डर डर के करने के बजाय क्यों ना हम आराम से और सेटिस्फैक्शन के साथ करें और उस काम को एंजॉय करने की कोशिश करें। इस बात को नोट कर लीजिएगा। और दूसरी चीज, कोरोना वायरस से पहले और कोरोना वायरस के बाद में सिर्फ एक ही चेंज आया है। कोरोना वायरस के पहले डर कम था, कोरोना वायरस के बाद डर बहुत ज़्यादा हो गया है। और अगर मैं आप सभी को कहूं तो 2019 के पंचांग उठा करके देख लीजिए, 2020 के पंचांग उठाकर देख लीजिए, हमारे जो बहुत ज़्यादा ज्ञानी हैं लोग, उन्होंने जिन्होंने पंचांग बनाए हैं, उन्होंने बहुत बहुत क्लियर शब्दों में अपने पंचांग में मेंशन किया हुआ था कि इस तरह की परेशानियां आने वाले समय में देखने को मिलेंगी, जहां पर देश में और दुनिया में एक भ्रांति का वातावरण छाता हुआ नजर आएगा और कुछ लोग एस्ट्रोलॉजी में उलझे हुए नजर आएंगे, एस्ट्रोलॉजी की तरफ रास्तों को ढूंढने की कोशिश करेंगे और कुछ लोग उन भ्रांतियों पर विश्वास करके अपने जीवन को हानि पहुंचाने की कोशिश करेंगे। और एक और चीज बहुत अच्छी लिखी हुई थी कि ये वो समय रहेगा जहां पर बहुत सारे लोग एस्ट्रोलॉजी में इंटरेस्ट लेने लग जाएंगे। एंड ट्रस्ट मी, मैंने ऐसे कई लोगों को देखा है, मुझे बहुत सारे लोगों ने बोला है कि सर पहले हम एस्ट्रोलॉजी को नहीं मानते थे, बट Jyotish & Vastu को देखने के बाद एस्ट्रोलॉजी पर विश्वास होने की एक वो कहते हैं ना उम्मीद जगी है। और मैं डेफिनेटली कोशिश करूंगा कि ये उम्मीद आपकी कभी ब्रेक ना हो। सो, यहां पर आपने उस चीज को महसूस किया है। और 2019 का जो ये दौर था ये 2025 तक चलेगा। ये बिल्कुल सात साल का एक दौर था जो कि अभी कंटिन्यूअसली आगे बढ़ता हुआ नजर आएगा, ये रुकने का नाम नहीं लेगा। और जब सात साल पूरे हो जाएंगे फिर ये एक टर्न लेगा और उसके बाद सात साल का, साढ़े छह साल का एक और दौर होगा और उसके बाद चीजें ऑटोमेटिकली शांत होते हुए नजर आएंगी। ये बिल्कुल यहां पर क्लियर दिखाई देता है। बट यहीं पर अगर मैं कह दूं कि मानव सभ्यता चेंज होने वाली है या कलयुग खत्म होने वाला है, तो ट्रस्ट मी ये शब्द अपने दिमाग से निकाल दीजिए, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। और इन शब्दों को दिमाग में रख के आप अपने डेली रूटीन की लाइफ को हार्म ना करें। मैं इसके लिए आपसे जरूर प्रार्थना करूंगा कि आप सभी थोड़ा सा सही और गलत की पहचान को समझिए। टेक्नोलॉजी एडवांस हो रही है। किसी ने मुझे कल कह दिया कि सर क्राइम बहुत ज्यादा बढ़ रहा है, क्राइम बढ़ने की वजह से अब कल्कि अवतार आने वाले हैं। मेरा हाथ जोड़ के उनसे निवेदन था कि देखिए मैं आपकी भावनाओं को ठेस नहीं पहुंचा रहा, मैं आपकी बातों को गलत नहीं कह रहा, डेफिनेटली आप सही होंगे, डेफिनेटली आप बहुत सही बोल रहे हैं और मैं भी चाहता हूं कि भगवान का अवतार आए, भगवान परेशानियां दूर करे। बट मेरा एक छोटा सा सवाल कि जब हमारे देश पर, भारत की भूमि पर जब बहुत सालों तक दूसरे लोगों ने राज किया, मुगल, ब्रिटिश, उस समय जब हमारे देश की जनता बहुत ज्यादा परेशान हो रही थी, उस समय मुझे लगता है आज की स्थिति में तो हम फिर भी मेच्योर हैं, मुझे हम मुझे लगता है हम सक्षम हैं और मुझे लगता है आज हमारा देश ज़्यादा अच्छी स्थिति में है क्योंकि हम फाइट बैक कर सकते हैं। आज से अगर हम सौ साल पहले की कहानी देख लें तो हम संघर्ष कर रहे थे, हम लड़ रहे थे अपने आप को बचाने के लिए। लाखों लोग ऐसे ही मर गए हम आज़ादी के दौर में। क्या वो समय खराब नहीं था? क्या वो समय कष्टदायी नहीं था? क्या उस समय में भगवान को अवतरित नहीं होना चाहिए था? क्यों उस समय नहीं होकर के वो अभी हो रहे जहां पर भारत में कहीं ना कहीं भारत की भूमि तो अपने आप को बचाने की कोशिश कर रही है। अयोध्या के मंदिर का जो मसला कितने सालों से जो चल रहा था, भगवान तो अवतरित हो ही चुके हैं, भगवान राम की जन्मभूमि को उनका अधिकार मिल चुका है, तो क्यों ना ये सतयुग है, हम इसको सतयुग क्यों नहीं मान रहे जब यहां पर भगवान ने प्रवेश कर लिया है? हम किस सतयुग का इंतजार कर रहे हैं? अपनी आंखें बंद करके राम यहीं बोल दो तो सतयुग यहीं आ जाएगा। तो थोड़ा सा अपनी सोच को मुझे लगता है आपको अभी भी सही करने की जरूरत है, सही और गलत को पहचानने की जरूरत है। मैं अगेन किसी ग्रंथ को मैं गलत नहीं बोल रहा, किसी महापुरुष को मैं गलत नहीं बोल रहा, किसी भक्त को मैं गलत नहीं बोल रहा और किसी चीज को मैं गलत नहीं बोल रहा। मैं सिर्फ अपने मत आपके सामने रख रहा हूं और जो एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशंस हैं उन्हें आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। यहां पर मैं एक चीज और कहूंगा, अभी वो दौर चल रहा है और मैंने अपने कई वीडियो में कहा है कि ये समय ऐसा रहेगा जहां पर हम कहीं ना कहीं उलझे हुए रहेंगे, माइंड थोड़ा सा डिस्टर्ब रहेगा और इस समय में हम सही और गलत की पहचान नहीं कर पाएंगे। जाकर के देख लीजिए मेरे पुराने वीडियोस, सारी चीज़ें यूट्यूब पर अवेलेबल हैं। और मैंने कई बार अपने वीडियो में कहा है, जब साल शुरू होता है उससे पहले जो मैं वीडियो देता हूँ नवंबर दिसंबर में, उसमें मैंने इन चीज़ों को बहुत क्लियरली मेंशन किया है कि इस तरह की चीज़ें होती रहेंगी। रशिया और यूक्रेन की जो एक अभी जो चीज़ें चल रही, कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, उसे हम वॉर का नाम दे रहे हैं। मुझे एक चीज़ बताइए, 1947 में जब हमारा देश आज़ाद हुआ, मैं उससे पहले की बात नहीं कर रहा, खैर उसके बाद की अगर मैं बात करूं तो क्या भारत और चाइना के बीच में जब युद्ध हुआ था तब विश्व युद्ध की कहानी नहीं लिखी जा सकती थी? क्या उस समय लोगों ने नहीं सोचा होगा कि ये तो विश्व युद्ध तीन होने वाला है? जब भारत और पाकिस्तान के बीच में कारगिल की लड़ाई चल रही थी, क्या उस समय लोगों ने नहीं सोचा था कि अरे ये महामारी, सॉरी ये विश्व युद्ध यहां पर होने वाला है? क्या जब इबोला वायरस आया या और भी कई सारे दूसरे वायरस आए थे, क्या उस समय लोगों को नहीं लगा कि ये विश्व युद्ध तीन की शुरुआत कर सकता है या, या फिर ये युग परिवर्तन का दौर होगा? हम अभी ही इन चीजों को क्यों सोच रहे हैं? क्योंकि ये समय है ऐसा है, ग्रहों की स्थिति ऐसी बनी हुई है कि हम ये सोचने को मजबूर हो रहे हैं और ग्रहों की स्थिति जैसी ही ठीक होगी हमारी मनोस्थिति भी यहां पर ठीक हो जाएगी। तो इसीलिए मेरे को आ, कल ही किसी ने मैसेज भी किया कि सर समबडी सेड कि ये वो ऐसा समय आएगा जहां पे एस्ट्रोलॉजर्स की कैलकुलेशंस गलत हो जाएंगी।
तो मैं तो कहता हूं कि जो सही गणना करेगा उसकी कैलकुलेशंस हमेशा सही होंगी और जो सही गणना नहीं करेगा उसकी कैलकुलेशंस हमेशा गलत ही रहेगी। तो इसमें कोई नई बात नहीं है। और सारे के सारे एस्ट्रोलॉजर्स बिल्कुल गलत हो जाए या एस्ट्रोलॉजी ही पूरी गलत हो जाए तो ये आपकी सबसे बड़ी भूल है, ये आपकी सबसे बड़ी गलती है। रामायण के समय की एस्ट्रोलॉजी भी आज एग्जिस्ट करती है, महाभारत के युद्ध की एस्ट्रोलॉजी भी आज एग्जिस्ट करती है। भगवान श्री राम किस दिन रावण को मारेंगे उस दिन की भी एक प्रॉपर गणना है एस्ट्रोलॉजी में। इसके अलावा प्रथम विश्व युद्ध की एक प्रॉपर कैलकुलेशन है, द्वितीय विश्व युद्ध की एक प्रॉपर कैलकुलेशन है और कलयुग के आने की एक प्रॉपर एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशन है। जब सारी चीजें एस्ट्रोलॉजी में सब प्रॉपर कैलकुलेशन के साथ है तो इस बार भी मैं जरूर कहूंगा कि चाहे ये कलयुग खत्म होकर के सतयुग आ जाए, चाहे ये युग परिवर्तन हो जाए, बट ट्रस्ट मी एस्ट्रोलॉजी गलत नहीं हो सकती या एस्ट्रोलॉजी खत्म नहीं हो सकती। ये एक ऐसा ज्ञान है जो सीधा का सीधा परमात्मा का ज्ञान है या देवों का ज्ञान है या हमारे वेदों से निकला हुआ ज्ञान है। ये किसी ने ऐसे ही नहीं लिख दिया है, ये बात ध्यान रखिए। ये एक ऐसी साइंस है जो बहुत समझ के साथ लिखी गई है और इसके पीछे बहुत सारी कैलकुलेशंस हैं, बहुत सारी एक कह सकते हैं प्रोसेस के साथ लिखी गई है। बाबा वेंगा या फिर नॉस्ट्राडामस, बहुत सारे ऐसे महापुरुष हुए हैं जिन्होंने अपनी दिव्य शक्ति से बहुत सारी अच्छी चीज़ें या खराब चीज़ें या घटनाओं का क्रम लिखा है। बट मैंने एक चीज़ नोटिस करी कि अभी हम जैसे जो भी देखते हैं, चाहे वो बाबा वेंगा हो जाए, चाहे नॉस्ट्राडामस हो जाए या कोई और व्यक्ति हो जाए, बट नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। हमने नेगेटिव चीज़ें ही ज़्यादा देखी है, हमने पॉजिटिविटी नहीं देखी, हमने पॉजिटिव चीज़ें नहीं देखी। किसी ने मुझे कहा कि सर किसी बुक में लिखा हुआ है कि 2025 या 2023 से लेकर के 2029 तक के बीच में विश्व युद्ध हो जाएगा। मेरा हाथ जोड़ के निवेदन था कि आप मुझे और सटीक तारीख बता दें। अगर उसमें इतना डिटेल में लिखा हुआ है तो शायद ये भी लिखा हुआ होगा कि न्यूक्लियर बॉम्ब किस पर्टिकुलर दिन विस्फोट कर किया जाएगा ताकि हम उसे रोक पाएं। क्या अगर वो आप बता सकते हैं? अदरवाइज मेरी कैलकुलेशन के हिसाब से तो अभी जैसे मैंने दो सालों का तो मैंने कर लिया है, आगे मैं बहुत बड़ी कैलकुलेशन लेकर के आ रहा हूं आप सभी के लिए, जिसमें कई सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। डेफिनेटली संडे का LiveSession जो हमारा रहेगा वो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है और उसमें मैं आपको कई सारी ऐसी चीजें बताऊंगा जो वैदिक एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशन के ऊपर आधारित है। तो इसीलिए आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट यहां पर करूंगा कि ये वो समय चल रहा है जहां पर हम भ्रमित हो सकते हैं और ट्रस्ट मी आप अपने आप को बचाने की कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि अभी तो समय आपके हाथ में है और समय आपके साथ चल सकता है। यहां पर थोड़ी सी कोशिश करने की जरूरत है। जितना जल्दी आप कोशिश करेंगे उतना ही जल्दी आप अपने रास्तों को अच्छा बनाने का भी प्रयास कर पाएंगे। बाकी और आगे समय समय पर मैं कुछ अच्छी कैलकुलेशंस लेकर के आऊंगा और आप सभी को बताने की जरूर कोशिश करूंगा। एक बार फिर से मेरा किसी के मन को ठेस पहुंचाने का कोई उद्देश्य नहीं था। किसी भी व्यक्ति को या किसी भी, अ, सोसाइटी को या किसी भी, अ, आप कह सकते हैं कि, अ, एक ट्रस्ट को मेरा कोई भी यहाँ पर निराश करने का या उनका दुख पहुंच, उनके मन को दुख पहुंचाने का मेरा किसी भी तरह का कोई उद्देश्य नहीं है। मैं जो भी बात बोल रहा हूं वो सिर्फ अपनी प्रॉपर एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशंस के आधार पर और अपने मतों के आधार पर आप सभी से बात कर रहा हूं। उम्मीद करता हूं वीडियो अच्छा लगेगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। कुछ भी पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।